हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। करीब एक साल पहले मैंने अमेज़ोन से एक रिन्यूड लैपटॉप ख़रीदा था। इस वक्त जो आप लैपटॉप देख रहे हैं ये वही है। इसका मॉडल है H P ProBook four four zero. तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि एक साल में इसका परफॉर्मेंस कैसा रहा है और क्या मुझे इसमें कोई दिक्कत या परेशानी आई है या नहीं। तो जब मैंने इसे लिया था तब मुझे इसमें सिक्स मंथ्स की वारंटी मिली थी और इसमें M S Office two thousand ten मुझे पहले से इंस्टॉल्ड हुआ मिला था। अगर बात करें परफॉर्मेंस की तो जो काम मैं इसमें करता हूँ, मैं ज़्यादातर M S Word, Excel, PowerPoint, Access से जुड़ा काम ही करता हूँ और नेट सर्फिंग वगैरह ये सब करता हूँ। तो मुझे कोई इसमें इन कामों में कोई दिक्कत या परेशानी नहीं आई है। और इसमें विंडोज़ 11 है और टाइम टू टाइम इसमें अपडेट्स भी आती रहती हैं। अगर बात करें दिक्कत की तो इसमें मुझे आज तक एक ही दिक्कत आई है कि इसकी ये जो कीपैड है इसमें कुछ कीज़ ठीक से वर्क नहीं करती हैं अब। मतलब मैं टाइप कर रहा हूँ कुछ और टाइप करते करते आगे चला गया तो कभी फुल स्टॉप प्रेस नहीं हुआ, कभी ये के प्रेस नहीं हुआ, कभी बी प्रेस नहीं हुआ और कभी एम प्रेस नहीं हुआ। इस तरह आ, इस तरह कुछ कीज़ जो हैं वो अब ठीक से काम नहीं करती। तो ये दिक्कत वारंटी ख़त्म होने के बाद आई थी। तो मैंने मार्केट में पता किया कि इसको अगर मैं रिपेयर कराऊँ तो कितना ख़र्चा आएगा। तो मुझे पता चला कि इसका ये जो कीबोर्ड है ये चेंज होगा और उसमें करीब ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का ख़र्चा आएगा, बारह सौ रुपये का। तो मैंने इसको रिपेयर नहीं कराया, मैंने एक एक्सटर्नल कीबोर्ड ले लिया और मैं उसको इसमें अटैच करके काम करता हूँ। अगर आपको इस बारे में ज़्यादा डिटेल्स और चाहिए तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ जाके देख सकते हैं कि इस लैपटॉप में और क्या-क्या था। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।